असलाम अलेकुम फ्रेंड्स, किचन विद आपी में मैं आप सब को वलकम करती हूँ और आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं बच्चों और बड़ों दोनों के पसंदीदा फ्रेंच टोस्ट फ्रेंच टोस बनाने के लिए हमने 1 टेबल स्पून फ्रेश क्रीम लिए दो अदद अंडे लिए हैं चार डबरोटी की स्लाइस लिए हैं हाफ कप मिल्क लिया है हमने और 3 टेबल स्पून हमने चीनी दी है एक बाउल के अंदर हम दोनों अंडो को तोड़ लेंगे अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पेल आइकन पे क्लिक करें अब हम इसमें बाकी की तमाम इंगिर्डिन्स शामिल करेंगे जिसमें फ्रेश क्रीम और 3 टेबल स्पून हम इसके अंदर चीनी शामिल कर देंगे अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और अब हम इसके अंदर हाफ कव मिल्क एड़ करेंगे ये तमाम चीज़ें हमने रूम टिंपरेचर पर ली हैं और इन तमाम चीज़ों को हम हैंड बीटर की मदद से बहुत अच्छा बीट करेंगे और आप इसके अंदर आइजन शुगर का इस्तमाल भी कर सकते हैं या हम दो डबरोडी की स्लाइस ले रहे हैं जिसे हम ट्रैंगलर शेप के अंदर कट कर रहे हैं और आप इसे अपनी मन पसंद शेप के अंदर भी बना सकते हैं बागी की दो स्लाइस में रेक्टेंगलर शेप में कट कर रही हूं और कटिंग के दुरान इस बात का खयाल रखें कि आपकी नाइफ शार्प हो और आप तब्वे पर घी डालेंगे और तब्वे को लो फ्रैम पर रखेंगे और आप इसे बटर में भी फ्राइ कर सकते हैं और अब हम स्लाइस को इस मिक्सर में डिप करके फ्राइ करना स्टार्ट करेंगे और डिप करते वग इस बात का खयाल रखेगा कि स्लाइस जादर दे इस मिक्सर में डिप ना रहे हैं वरना स्लाइस टोट जाएंगे ये बहुत यासान और जल तयार होने वाला ब्रेकफास्ट है और आप इसे बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और अब हम पल्ती के मदद से एक-क करके इसकी साइट चेंज करेंगे बहुत ही जबदस कलर आया है और दुसरे सैट के कलर के लिए हम इसे टू मेंस लो फ्लैम पर ही रखेंगे और इस तरह हम सारे स्लाइस फ्राइ कर लेंगे और अब हम इसे डिश आउट करेंगे और ये इसका फाइनल लुक है, फिर मिलेंगे एक और वीडियो के साथ जब तक के लिए अलाफिस